आपका इस चश्मे से पीछा छूट सकता है अगर वो नुस्खा आप सुबह शाम लेंगे दूध के साथ एक चम्मच, जो मैं पिछले एक हफ्ते से ले रही हूं और मुझे लग रहा है कि मेरा नंबर कम हो गया है, और ये नुस्खा शर्तिया आपका चश्मा हटवा देगा, आपका, आपके बच्चों का, अगर आप ये रेगुलर इस नुस्खे को लेती रहेंगी या लेते रहेंगे। आज मैं बताती हूँ बड़ी सिंपल सी चीजें जो आपकी रसोई में मिलेंगी और आपको एक रेशो में डाल के अगर आप लेंगे तो आपका चश्मा शर्तिया उतर जाना चाहिए। इसके, उसके साथ साथ आपकी डाइट पूरी होनी चाहिए और आपको रेगुलर एक्सरसाइज आईज की जरूर करनी चाहिए। जितने भी बच्चे हैं जो छोटी सी उम्र से लेके बड़े तक, अगर वो ये नुस्खा रेगुलर लेते हैं तो उनका चश्मा बहुत हद तक उतर जाता है, क्योंकि जो न्यूट्रिशन कमी होती है वो बहुत छोटी-छोटी चीजों की होती है जो हम कभी पूरी नहीं कर पाते हैं। तो उसके लिए सिर्फ देसी चीजें खाकर उनका एक पाउडर बनाकर एक चम्मच सुबह शाम दूध में मिक्स कर कर अगर आप लेंगे तो आपका चश्मा उतर जाएगा, नंबर क्लियर हो जाएगा। प्लस अगर आपको सिर दर्द रहता है, याददाश्त में प्रॉब्लम है, वो भी इंप्रूव हो जाएगी, नसों को ताकत मिलेगी। और तीसरी चौथी चीज जो ये है कि इसकी वजह से जो आपके सिर में दर्द होता है आंखों की वजह से, वो भी बहुत हद तक कम होगा। और काफी हद तक कई लोगों को कैटरेक्ट मोतियाबिंद की शुरुआत होती है, उसमें भी उनको थोड़ा सा रिलीफ मिल सकता है। तो इसके लिए हमें आपको चाहिए, आपको एक चम्मच लेना है, आपको गिन के 9 मखाने लेने हैं। मखाने सबके घर में मिलते हैं, आजकल ये डाइट बहुत अच्छी है। आपको गिन के 9 मखाने एक डोज, एक दिन की डोज में है। आपको फिर 5 बादाम लेने हैं, 5 बादाम लेंगे आप। उसके बाद एक मिक्सचर होता है मगज का, जिसमें 4 तरह के बीज होते हैं, कद्दू, खरबूजा और खीरा और तरबूज। इन सबके बीजों का एक चम्मच आप भर के ये लेंगी, यहां मैंने रखा हुआ है। और फिर एक चम्मच लेंगे आप सौंफ। इन सबको ये चारों चीजें एक एक चम्मच लेनी है, प्लस एक चम्मच होगी धागे वाली मिश्री। इन सबको अलग-अलग आप कढ़ाई में फ्राई करेंगे, रोस्ट करेंगे, ड्राई रोस्ट। इसमें कोई घी नहीं डालना, कुछ नहीं, सिर्फ ड्राई रोस्ट, हल्का सा रोस्ट कर लेंगे ताकि ये शुद्ध हो जाए, इसमें जो बैक्टीरिया है वो मर जाए। उसके बाद इनको आप नीचे उतार लेंगे, अलग-अलग इन चारों को लेके पीस लेंगे। उसके बाद इसमें आप एक इलायची, एक काली मिर्च, एक चुटकी अलसी के बीज और एक चुटकी आप डालेंगे इसके अंदर तिल, इस मिक्सचर के अंदर एक डोज के लिए। और उसके बाद इन सबको आप मिक्स करके मिक्सी में डालकर पीस लेंगे तो इस तरीके का आपका एक मिक्सचर तैयार हो जाएगा। सुबह शाम सुबह एक चम्मच खाली पेट और एक चम्मच शाम को, ये पूरे एक दिन की डोज है। अगर आप सुबह शाम इसको तीन महीने के लिए लेते हैं तो बहुत हद तक आपके चश्मे का नंबर बहुत कम हो जाएगा और हो सकता है चश्मा उतर ही जाए। मैंने अपने ऊपर आजमाया है और ऐसे लगता है जैसे दिन निकल आया हो और मेरा चश्मा उतरने का टाइम आ गया है। मैं Dr Sonam करनाल से karnalplus चैनल के लिए किसी भी प्रकार की लेडीज की कोई भी प्रॉब्लम हो, मैं उसके लिए कंसल्टेशन के लिए अवेलेबल हूं करनाल में।